हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HSE study guide में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं all about excavation safety के बारे में। इसमें हम जानने वाले हैं कि एक्सकेवेशन क्या होता है, एक्सकेवेशन के कितने टाइप्स होते हैं, soil के कितने टाइप्स होते हैं, एक्सकेवेशन के वक्त हमें कौन से हजार्ड का सामना करना पड़ता है, उसके लिए हम क्या प्रिकॉशन ले सकते हैं, स्लोपिंग क्या होता है, बेंचिंग क्या होता है, shoring क्या होता है, शील्डिंग क्या होता है, यानी कि एक्सकेवेशन प्रोटेक्शन मेथड क्या होते हैं। तो आज ये सारी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले देखते हैं कि एक्सकेवेशन यानी कि होता क्या है। अब जानते हैं कि एक्सकेवेशन की डेफिनेशन क्या है। एक्सकेवेशन एक मैनमेड कट है जिसमें ट्रेंच फॉर्म होता है या फिर जो अर्थ सरफेस है उसमें डिप्रेशन होता है। जब भी आप अर्थ को रिमूव करते हो, वो चाहे मैनुअली करो या फिर किसी भी मशीनरीज का इस्तेमाल करके वो आप अर्थ रिमूवल कर सकते हो। मैनुअल एक्सकेवेशन यानी कि आदमी के जरिए वो अर्थ रिमूवल करना, और मैकेनिकल एक्सकेवेशन यानी कि किसी भी मशीनरीज का इस्तेमाल करके अर्थ रिमूवल करना। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि एक्सकेवेटर हो, जेसीबी हो, इसका इस्तेमाल अगर आप अर्थ रिमूवल के लिए करते हो तो वो मैकेनिकल एक्सकेवेशन में आता है।
चलिए अब जानते हैं एक्सकेवेशन प्रोटेक्शन मेथड्स के बारे में, जिसमें सबसे पहला आता है स्लोपिंग, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हो, जिसे हम सिंपली कह सकते हैं कि यहाँ पर हम स्लोप बनाते हैं या फिर जो एक्सकेवेशन के साइड्स होते हैं वहाँ पर हम एंगल बनाते हैं। और स्लोपिंग जो है वो एक इजियर प्रोसेस है जो आप इक्विपमेंट के जरिए पूरा कर सकते हो, और साथ ही में कंस्ट्रक्शन साइट हो या फिर फील्ड के ऊपर इसे कंस्ट्रक्ट करना काफ़ी ईजी होता है। अब सेकंड मेथड आती है वो है बेंचिंग, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हो। अब बेंचिंग में क्या होता है कि एक्सकेवेशन के जो भी साइड्स है उसमें हम मल्टीपल लेवल्स बनाते हैं, जैसे कि स्टेयर्स होती है उस तरीके से हम वहाँ पर लेवल्स बनाते हैं। मतलब हम कह सकते हैं कि बेंचिंग एक ऐसी मेथड है जहाँ पर एम्प्लॉयज़ को प्रोटेक्ट किया जाता है जो भी एक्सकेवेशन के साइड्स हो उसको केविन होने से। और इस एक्सकेवेशन में हम एक से ज़्यादा जो है वो हॉरिजॉन्टल लेवल्स जो है स्टेप्स की वो बनाते हैं। खासतौर से यहाँ पर वर्टिकल और जो नियर वर्टिकल सरफेसेस होता है उसके बीच में हम ये लेवल्स बनाते हैं। फिर उसके बाद आता है shoring, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हो। तो इस केस में हम क्या करते हैं कि जो भी एक्सकेवेशन के साइड्स है उसके बीच में हम वुड हो या फिर मेटल हो उसको हम लगाते हैं और उसे हम ब्रेस के जरिए सपोर्ट देते हैं ताकि जो भी सॉइल्स है उसको हम प्रिवेंट कर सके कोलैप्स होने से। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि shoring एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसमें हम सपोर्ट्स देते हैं एक्सकेवेशन के साइड्स को और जिसके कारण हम केविन होने से उसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। फिर उसके बाद आता है शील्डिंग, जैसा कि आप इमेज में देख सकते हो। यहाँ पर हम शील्ड के जरिए सेफ वर्क एरिया जो है वर्कर्स के लिए वो प्रोवाइड करते हैं, यानी कि हम वहाँ पर वर्कर के अराउंड में ऐसी स्पेस क्रिएट करते हैं ताकि वो वहाँ पर सेफली काम कर सके। और वो जो शील्ड है वो वर्कर लोगों को प्रोटेक्ट करती है ताकि उसमें कोई भी केविन ना हो या फिर कोई भी soil कोलैप्स ना हो।
soil के टोटल तीन टाइप है, type A, type B and type C. अब देखते हैं कि टाइप ए में क्या आता है। टाइप ए यानी कि ऐसी कौन सी soil होती है, तो टाइप ए में जो है वो है कोएजिव या फिर जो कॉम्पैक्टेड soil है उसकी कॉम्प्रेसिव जो स्ट्रेंथ है वो होती है 1.5 टन पर स्क्वायर फीट। इसका मतलब ये है कि वो जो soil है उसमें अगर मान लो आपने कोई प्रोटेक्शन नहीं लगाया तब भी वो कुछ देर तक जो है, कुछ पीरियड ऑफ टाइम तक जो है उसकी जो स्ट्रेंथ है वो बरकरार रहेगी या फिर उसको माइनर प्रोटेक्शन करने की ज़रूरत होगी। जब आपको पता चल गया कि इस soil की कंडीशंस क्या है, उसके अनुसार आपको उसका स्लोपिंग मेंटेन करना है। टाइप ए soil में आपको 53 डिग्री एंगल का स्लोप मेंटेन करना है। तो आइए देखते हैं कि इस टाइप के soil में आपको प्रिकॉशंस क्या लेने हैं। तो इस टाइप के soil में आपको माइनर जो है वो बेंचिंग करना ज़रूरी है। आइए देखते हैं कि टाइप बी क्या है। टाइप बी जो soil है वो लेस स्टेबल है compare to type A soil से, और टाइप बी की जो कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ है वो लेस देन है 1.5 टन पर स्क्वायर फीट, लेकिन ज़्यादा है 0.5 टन पर स्क्वायर फीट से, यानी कि उसकी जो कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ है वो बिटवीन में होती है किसके, 0.5 टन पर स्क्वायर फीट से लेकर 1.5 टन पर स्क्वायर फीट तक। जब आपको पता चल गया कि ये जो है वो टाइप बी soil है तो उसमें आपको स्लोपिंग करने की ज़रूरत है और उस स्लोपिंग में आपको जो है वो 45 डिग्री एंगल मेंटेन करना है। तो टाइप बी soil में आपको क्या प्रिकॉशंस लेनी है, तो आपको ये प्रिकॉशंस लेनी है कि आपको वहाँ पर बेंचिंग करना है, साथ ही साथ आपको स्लोपिंग भी करना है। जैसे कि हमने देखा कि स्लोपिंग के लिए 45 डिग्री एंगल मेंटेन करना है। हो सकता है कि आपको बेंचिंग और स्लोपिंग जो है वो दोनों साथ में ही करना पड़े। चलिए अब देखते हैं कि टाइप सी soil क्या है। टाइप सी soil जो है वो अनस्टेबल टाइप soil है। उसकी जो कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ होती है वो 0.5 टन पर स्क्वायर फीट से कम होती है। मतलब ये जो soil है वो विदाउट प्रोटेक्शन के खड़ी नहीं रह सकती, उसके लिए आपको प्रोटेक्शन देना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस टाइप ऑफ soil के लिए जब आप स्लोपिंग करते हो तो आपको 34 डिग्री एंगल मेंटेन करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके लिए आपको क्या प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे, shoring भी करना पड़ेगा, बेंचिंग भी करना पड़ेगा, या फिर स्लोपिंग भी करना पड़ेगा, या फिर इसके कॉम्बिनेशंस में आपको तीनों भी करने पड़ेंगे। कभी-कभी टाइप सी soil में आपको शीट पाइलिंग करने की भी ज़रूरत होती है। और लास्ट में आता है स्टेबल रॉक। अगर आपको पता चल गया कि जो soil है वो स्टेबल रॉक है, तब आपको उसका स्लोपिंग करने के लिए 90 डिग्री एंगल मेंटेन करना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए अब बात करते हैं कि एक्सकेवेशन एक्टिविटी के वक्त आपको कौन से हजार्ड का सामना करना पड़ेगा। तो सबसे पहले है अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़, यानी कि जब भी आप एक्सकेवेशन कर रहे हो तो जो अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़ है वो एक खतरा है। फिर उसके बाद है एक्सकेवेशन केविन, यानी कि जो एक्सकेवेशन वॉल है वो कोलैप्स होने के चांसेस है, तो वो भी एक खतरा है। फिर उसके बाद है प्रेजेंस ऑफ टॉक्सिक गैसेस, यानी कि जब भी आप एक्सकेवेशन कर रहे हो तो वहाँ पर एक्सकेवेशन के दौरान नीचे में टॉक्सिक गैसेस होने की संभावना बढ़ जाती है, तो वो भी एक हजार्ड है।
फिर उसके बाद है fall of persons, fall of material, fall of tools, ये जो सारी चीज़ें हैं वो एक्सकेवेशन पीट में गिरने का खतरा है, तो ये भी एक हजार्ड है। फिर है फॉलिंग ऑफ रिमूव soil, यानी कि जब भी आप एक्सकेवेशन करते हो और एक्सकेवेशन के बाद जो भी soil है वो आप क्या करते हो कि एक्सकेवेशन के एज पर रखते हो, तो वो एक्सकेवेशन के एज पर जो soil रखी हुई है, जो रिमूव soil है, तो वो भी एक्सकेवेशन पीट में गिरने का खतरा है, तो वो भी एक हजार्ड है। फिर उसके बाद है water accumulation in the excavation, यानी कि मान लो कि पानी का सीज़न है और उस दौरान आपने एक्सकेवेशन कर लिया तो वो जो पानी है उस एक्सकेवेशन पीट में अकुमुलेट हो जाएगा, यानी कि जमा हो जाएगा, तो वो भी एक हजार्ड है। उसके बाद है नियर बाय स्ट्रक्चर्स, यानी कि एक्सकेवेशन आप ऐसी जगह पर कर रहे हो कि वहाँ पर नियर बाय स्ट्रक्चर्स है, तो उस एक्सकेवेशन की वजह से वो जो नियर बाय स्ट्रक्चर्स है वो उसमें गिरने का खतरा बढ़ जाता है और उसका इम्पैक्ट जो है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, तो वो भी एक हजार्ड है। फिर उसके बाद है इम्प्रॉपर एक्सेस एंड इग्रेस, जब भी आप एक्सकेवेशन करते हो तो उसके साथ में आपको एक्सेस और इग्रेस का सामना करना पड़ता है, तो वो भी एक हजार्ड है। फिर उसके बाद है फ्लूडिंग, यानी कि बाढ़ आ जाना, वो भी एक हजार्ड है। फिर उसके बाद है कन्फाइन स्पेस, यानी कि जब भी आप एक्सकेवेशन कर रहे हो और एक्सकेवेशन के दौरान उसकी जो विड्थ है और जो लेंथ है वो अगर मान लो ज़्यादा है, यानी कि 1.2 मीटर से ज़्यादा है, तो वो कन्फाइन स्पेस में आएगा, तो वो भी एक हजार्ड है।
उसके बाद है ओवरहेड लाइंस, यानी कि मान लो कि जब भी आप मैकेनिकल एक्सकेवेशन कर रहे हो और उसके लिए आप एक्सकेवेटर का इस्तेमाल करते हो तो उसकी जो हाइट है वो कहीं ज़्यादा हो जाती है, और अगर उसी जगह पर कोई ओवरहेड पावर लाइंस अगर ऊपर से गई हो तो वो जो एक्सकेवेटर का जो बकेट है या फिर जो उसका बुम है वो उस पावर लाइंस को टच हो सकता है। अगर वो उसको टच हो गया तो इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है, तो वो भी एक हजार्ड है, यानी कि ओवरहेड पावर लाइंस जो है वो एक हजार्ड है। फिर उसके बाद है फॉलिंग ऑफ व्हीकल्स, यानी कि जब भी आप एक्सकेवेशन कर रहे हो तो उसके नज़दीक जो भी व्हीकल जा रही है तो वो व्हीकल उस एक्सकेवेशन पीट में गिरने का खतरा होता है, तो ये भी एक हजार्ड है। उसके बाद है सरफेस और ग्राउंड वाटर, यानी कि एक्सकेवेशन के दौरान अगर आपको उस soil कंडीशन के बारे में, यानी कि उस सरफेस के बारे में अगर पता ना हो या फिर अंडरग्राउंड वाटर हो तो वो भी एक खतरा है।
चलिए अब बात करते हैं कि एक्सकेवेशन के दौरान आपको कौन से प्रिकॉशन लेने पड़ते हैं, तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले आपको जो अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़ है उसको स्कैनिंग करना है, तो ये सबसे पहले आपको प्रिकॉशंस लेनी है। फिर उसके बाद आपको ट्रायल पीट बनाना है, यानी कि आपको स्कैनिंग करके पता चल गया कि यहाँ पर जो है लाइव केबल है या फिर लाइव फैसिलिटी है, तो उसके बाद आपको ट्रायल पीट बनाना है उस, और वो जो ट्रायल पीट है वो आपको मैन्युअली करना है। फिर उसके बाद है कि आपके पास उस एरिया की जो है वो रिलेवेंट ड्राइंग आपके पास होनी चाहिए, और जैसे ही आपको पता चलेगा कि यहाँ पर अंडरग्राउंड यूटिलिटीज़ है तो उसके साथ आपको मार्किंग भी करना है।
फिर उसके बाद है जो एक्सकेवेशन soil है वो जो है वो पीट में गिरने का खतरा होता है, तो उसके लिए आपको स्लोपिंग और बेंचिंग करना बहुत ही ज़रूरी होता है। फिर उसके बाद जो एक्सकेवेशन वॉल है उसको गिरने से बचाने के लिए आपको shoring और बेंचिंग करना बहुत ही ज़रूरी है और वो डिपेंड करता है कि टाइप ऑफ soil कौन सी है। अगर टाइप ऑफ soil जो है वो ज़्यादा लूज़ है तो उसके लिए आपको shoring और शील्डिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। जहाँ पर भी आपको एक्सकेवेशन करना है वहाँ पर आपको रेगुलर गैस टेस्टिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। फिर उसके बाद जैसे ही आपका एक्सकेवेशन हो गया तो वहाँ पर हार्ड बैरिकेशन करना है और उसके साथ में जो safety साइन बोर्ड है वो लगाने हैं। फिर उसके बाद है कि जहाँ पर भी आपने एक्सकेवेशन किया है और उसके नियर बाय कोई रोड है तो आपको जो है वो अल्टरनेट एक्सेस देना बहुत ही ज़रूरी है। फिर उसके बाद है कि मान लो कि पानी का सीज़न है तो आपको उस एक्सकेवेशन के इर्द गिर्द में एक बंडल वॉल जो है वो क्रिएट करनी है ताकि आउटसाइड का जो पानी है वो उस एक्सकेवेशन में जाने ना पाए। और इनकेस अगर मान लो कि एक्सकेवेशन पीट में पानी अगर जाता है तो आपके पास उसके लिए डीवाटरिंग पंप होना ज़रूरी है ताकि वो जो पानी है तो आप इजीली डीवाटरिंग पंप का इस्तेमाल करके बाहर निकाल सको। फिर उसके बाद आपको जो एक्सकेवेशन है वो अगर मान लो कि 1.2 मीटर से अगर ज़्यादा गहरा हो जाता है तो वो कन्फाइन स्पेस में आ जाता है, तो उसके लिए आपको कन्फाइन स्पेस के जो भी प्रिकॉशंस है तो वो लेने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। फिर आपको जो एक्सकेवेशन पीट है उसके लिए आपको सेफ एक्सेस और इग्रेस प्रोवाइड करना है। फिर उसके बाद है कि जो भी आपने एक्सकेवेटेड soil जो एक्सकेवेशन एज पर रखी हुई है या फिर जो भी मटेरियल आपने एक्सकेवेशन एज पर रखा है उसको आपको रिमूव कराना है। एक्सकेवेशन के दौरान आपको ये ध्यान में रखना है कि वहाँ के जो इर्द गिर्द है वहाँ पर व्हीकल मूवमेंट नहीं होनी चाहिए या फिर उसको आपको अवॉइड कराना है।
तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा excavation safety के बारे में। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।